हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। मेरा नाम है Gaurav Sharma और ये एक नई सीरीज़ है आप लोगों के लिए <clears throat> जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स के बारे में। ये एक ऐसा मुद्दा है जिसको लेकर हम लोग बहुत परेशान रहते हैं, चाहे भले आप लोग MPPSC के एस्पिरेंट हैं, VYAPAM के एस्पिरेंट हैं या और कोई भी आपके पास जो एग्ज़ाम होता है, हम जुडिशल एग्ज़ाम की बात करें या अदर आपके पास जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं गवर्नमेंट, उन सब में मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स को कहाँ से पढ़ा जाए एक बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि ऑथेंटिक कोई सोर्स नहीं है हमारे पास। इस सीरीज़ के माध्यम से हम करने वाले क्या हैं, आपका जो MP करंट अफेयर्स है, मध्य प्रदेश का आपका जो करंट अफेयर्स है, या हम मध्य प्रदेश समसामयिकी की बात करें, इसको हम वीकली कवर करेंगे। वीकली कवर करने का मतलब क्या है, देखो डेली बेसिस पे उतने न्यूज़ होते नहीं हैं, एक न्यूज़ या दो न्यूज़ निकलती हैं स्टेट की, तो हम कोशिश करेंगे कि वीकली, और वीकली या तो इसको हम फिक्स करेंगे संडे या फिक्स करते हैं कौन सा आपका सैटरडे। तो वीकली अपन इस पर क्या करेंगे, बात क्या करेंगे, या फिर एक और इसमें अपन ऐड ऑन कर सकते हैं, वो आपके पास क्या है, रोजगार और निर्माण। हमारा एक समाचार पत्र है, भोपाल से पब्लिश होता है, रोजगार और निर्माण। इससे बढ़िया खबरें आती हैं MPPSC के एग्ज़ाम के लिए, तो अपन क्या कर सकते हैं, इसको भी स्टार्ट कर सकते हैं। बेसिकली आपका ये गुरुवार को आता है, है ना, हमारा ये गुरुवार को क्या होता है, पब्लिश होता है, तो या तो हम लोग गुरुवार को बात कर सकते हैं या इस पर अपन बात कर सकते हैं कब, शुक्रवार को। मतलब ये दो तीन तरीके रहेंगे हमारे MP करंट अफेयर्स को कवर करने के। इंपॉर्टेंस क्या रहेगी, इंपॉर्टेंस ये रहेगी कि अब आपको कहीं नहीं जाना है पढ़ने के लिए, जो भी आपके फीडबैक हों, जो भी आपकी राय हो, ऐसे करना चाहिए, आप सब मुझे बता सकते हैं कमेंट के माध्यम से, कमेंट करके बताइएगा। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं। अभी देखो आप लोगों ने दो तीन दिन से कुछ खबरें देखी होंगी। आज हमारा एजेंडा क्या है, हम लोग बात करेंगे। एक तो जो यूनेस्को है, इस यूनेस्को ने क्या किया है, हमारे दो स्थल हैं, एक अपन ग्वालियर के बारे में बातचीत करते हैं, ग्वालियर, और एक हमारा क्या है, ओरछा। ग्वालियर को और ओरछा को जो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट है, इस वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में या विश्व विरासत स्थल की जो सूची है इसमें शामिल कर लिया है, इसके बारे में बातचीत करेंगे, क्या इसके मायने हैं। दूसरा अपन यहाँ पर बातचीत करेंगे आज, जो मध्य प्रदेश सरकार है इसने धर्मांतरण को लेकर क्या कर दिया है, कानून बना दिया है। क्या होता है धर्मांतरण, क्या इसके प्रोविजन है, ये सारी बातें आपको समझाने की कोशिश करेंगे, देखेंगे कि क्या इसके प्रोविजन है और एक्चुअल में ये है क्या। और इसी के साथ में एक और करंट अफेयर्स आपका बना है कि हमारा जो एमपी क्रिकेट बोर्ड है, ये एमपी क्रिकेट बोर्ड आपके पास रणजी जो ट्रॉफी है, इस रणजी ट्रॉफी के मैचेस को कराने के लिए तैयार है। इसने बीसीसीआई से बोला है कि हम मैचों का आयोजन कर लेंगे। ये कल की आपके लिए क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, अपन इनके बारे में क्या करते हैं, बातचीत करते हैं। तो जो भी आपको लगता है कि हाँ ये हेल्पफुल है, इनसे हमें एग्जाम में मदद मिलेगी, या जो भी आपको लगता है कि सर वीकली नहीं मंथली होना चाहिए, तो ये सारी बातें जो आप चाहते हैं मुझे बता सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यूनेस्को का जो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट है इसके बारे में।
हुआ क्या है, हमारे दो प्लेस हैं एमपी के, आपके पास दो प्लेस हैं, एक हमारा है ग्वालियर और एक हमारा है ओरछा। तो देखो ओरछा के बारे में तो आप लोग काफ़ी टाइम से परिचित हैं कि लास्ट ईयर ही इसको टेंटेटिव लिस्ट में शामिल कर लिया था, लेकिन ये जो दो स्थल हैं ग्वालियर और ओरछा, ये विश्व विरासत जो स्थल होते हैं, इस विश्व विरासत स्थल की सूची में इनको शामिल कर लिया गया है। और विश्व विरासत स्थल का मतलब क्या है, अब ये वर्ल्ड हेरिटेज हैं, और वर्ल्ड हेरिटेज का मतलब क्या है कि अब इनका जो संरक्षण है, ये संरक्षण किया जाएगा किसके द्वारा, यूनेस्को के द्वारा। और यूनेस्को ने ऑफिशियली अपनी एक प्रेस रिलीज़ की है कि हम 2021 में, मतलब जैसे ही कोविड नाइन्टीन से अपन फ्री होते हैं तो 2021 में हमारी टीम आएगी और टीम आने के बाद क्या करेगी, इनका इंस्पेक्शन करेगी और कैसे इनको डेवलप करना है, कैसे इनको हमें संरक्षित करना है, हम क्या करेंगे, प्लान बनाएंगे। तो क्वेश्चन आपको क्या याद रखना है, अभी दो नए प्लेस शामिल हुए हैं एमपी के वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में, एक आपका है ग्वालियर और दूसरा आपका है ओरछा। ग्वालियर हमारा ग्वालियर सॉरी नॉर्थ वाला पोर्शन है और ओरछा की अपन बात करते हैं, ये आपको बुंदेलखंड है ना, बुंदेलखंड की शान माना जाता है ओरछा। जो आप पास बुंदेला राजवंशों की बात करें, इनकी शान माना जाता है ओरछा। और ग्वालियर आप सबको पता है कि यहाँ पर तोमर और राजपूत राजाओं का क्या रहा है, शासन रहा है। इनकी हिस्ट्री भी देखेंगे। पहले अपन थोड़ा सा एमपी में देख लेते हैं वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट को। देखो दो नए स्थल आ गए हैं, क्या ये दोनों ही शामिल हैं क्या? नहीं बेटा, ये तो 2020 में शामिल होने वाले स्थल हैं। इससे पहले तीन स्थल और शामिल कर दिए गए हैं, तीन प्लेस और हमारे हैं एमपी के जो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल हैं। कौन कौन सा, अपन बात करते हैं यहाँ से। आपका जो खजुराहो है, सबसे पहले बात करते हैं किसके बारे में, जो खजुराहो हमारा है, खजुराहो के मंदिर आप लोगों ने पढ़ा होगा, बहुत कलात्मक हैं। मतलब आज हमारा आर्किटेक्चर इतना डेवलप नहीं है जितना हमने पहले किया था। एक एक पत्थर पर बहुत सारी मूर्तियां बनाई गई हैं। खजुराहो जो टेम्पल हमारे पास है, खजुराहो के जो मंदिर हैं बेटा, इनको 1986 में पूछा जा सकता है कि मध्य प्रदेश का फर्स्ट प्लेस कौन सा है जो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल हुआ था, कौन सा है, खजुराहो है। 1986 में इसको शामिल किया गया था। ये बेसिकली टेम्पल है, ये बेसिकली क्या है बेटा, आपके पास टेम्पल है और यहाँ पर आपको तीनों धर्मों का संबंध देखने को मिल जाएगा। मैं आपसे बात करता हूँ जैन जो रिलीजियन है, हमारा जो बुद्धा है, इस बुद्धा की बात करते हैं, या हमारा जो सनातन धर्म है, इस सनातन धर्म की आपसे बातचीत करें, तीनों रिलीजन के टेम्पल आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। बेसिकली इसमें 85 टेम्पल थे, मतलब जिनका निर्माण कराया गया था, इसमें पिचासी आपके पास क्या थे, मंदिर थे। लेकिन अभी हमें देखने को मिलते हैं 22 ही जो टेम्पल हैं ये सुरक्षित बचे हुए हैं, मतलब ये भी खंडर हैं। अब इनको हमने क्या किया है, यूनेस्को ने इनका जीर्णोद्धार करना स्टार्ट किया है, रेनोवेशन करना स्टार्ट किया है, ये आपको याद रखना है। तो पहला प्लेस कौन सा है आपका बेटा, खजुराहो है, जो सबसे पहले 1986 में क्या किया गया था, इसको यहाँ पर शामिल किया गया था।
अगर एमपी के सेकंड प्लेस के बारे में आपसे कोई बातचीत करता है, आपको याद रखना है सांची। शायद ही हम में से ऐसा कोई होता है जो सांची को नहीं जानता हो। सांची बेटा 1989 में, उन्नीस सौ नवासी में इसको शामिल किया गया था वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में। और सांची जो स्तूपा हैं, आप सांची के जो स्तूप हैं इनको आप सब लोग जानते ही जानते हैं। हमारे जो महात्मा बुद्ध हैं, एक व्यक्ति जो सिद्धार्थ था, सिद्धार्थ से महात्मा बुद्ध बनने का जो सफ़र है और उनके जो इम्पैक्ट हैं, मतलब उनके जो चरण हैं, बहुत पूछा जाता है क्या बुद्ध की मूर्ति है यहाँ पर? नहीं बेटा, इनके फुटपाथ हैं, इनके जो चरण हैं ये आपको देखने को मिलते हैं कहाँ पर? सांची में। तो सांची को शामिल किया गया 1986 में। बेसिकली ये बुद्धिज्म, सॉरी 1989, बेसिकली ये बुद्धिज्म से रिलेटेड है। बुद्ध के चरण पादुका हैं। सांची किस जिले के अंतर्गत आता है बेटा? रायसेन। क्यों याद रखना है रायसेन? क्योंकि ये विदिशा से पड़ता है 8 किलोमीटर। विदिशा जो रेलवे स्टेशन है यहाँ से की दूरी है ओनली 8 किलोमीटर, और रायसेन रेलवे स्टेशन से पड़ता है ये 32 किलोमीटर्स। तो बहुत सारे बच्चों को डाउट होता है हमारा जो सांची है ये मे बी विदिशा में आता होगा, नहीं, ये विदिशा में नहीं आता है, ये आता है रायसेन में। ठीक, 1989 में इसको शामिल किया गया। बेटा ये स्तूपा बनवाए किसने थे? अशोक। अशोक जो महान हमारे हैं ना, इन अशोक के द्वारा इनका निर्माण किया गया था। और इनका जो रिनोवेशन है सबसे पहले कराया किसने? पुष्यमित्र शुंग ने। किसके द्वारा कराया गया? जो हमारे पुष्यमित्र शुंग हैं इनके द्वारा। और ये बेटा शुंग वंश के संस्थापक हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि पुष्यमित्र शुंग कौन है? ये शुंग वंश के संस्थापक हैं। ये स्पेशल हमने फोकस क्यों किया बेटा? पुष्यमित्र शुंग को बौद्ध ग्रंथों में बहुत गलत बताया गया है बुद्धिज्म के लिए। मतलब इन्होंने 84,000 जो बुद्ध स्तूपा हैं इनको तोड़ा था। एक ही स्तूप ऐसा है सांची जिसको उन्होंने क्या किया था, बचाया था, इवन इसका जीर्णोद्धार कराया था, इसका रेनोवेशन कराया था। आपको याद रखना है किसको? सांची स्तूपा को। तो देखो बेटा पहला हमारा क्या है, ये है खजुराहो, इसको 1986 में शामिल किया गया। सेकंड वन is Sanchi, इसको 1989 में शामिल किया गया। और इसके बाद एक ऐसा समय आया कि एमपी पे किसी का फोकस ही नहीं गया। हमें लगता था कि शायद अब हम शामिल हो ही नहीं पाएंगे इसमें वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में। फिर एक टाइम आता है, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, 2000 के आसपास पहुंचते हैं और 2003 की हम लोग बात करते हैं। 2003 में अचानक से खबरें आती हैं कि हमारी जो कैब है भीम बेटिका की, थर्ड वन कौन सा है बेटा? भीम बेटिका की गुफाएं हैं। इतना लंबा हमने क्या किया, सफ़र किया 1989 से लेकर 2003 के आसपास। तो 2003 में क्या किया गया, इनको यहाँ पर शामिल किया गया था।
अब देखो भीमबेटका की गुफाओं की खासियत क्या है बेटा, यहाँ पर रॉक पेंटिंग्स आपको देखने को मिलती हैं। यहाँ पर क्या देखने को मिलेंगे, जो रॉक पेंटिंग्स हैं। और रॉक पेंटिंग्स का मतलब क्या है, आज हम लोग बॉल पर पेंटिंग करते हैं, कपड़ों पर पेंटिंग करते हैं। हमारे जो एंसेस्टर्स थे, हमारे जो पूर्वज थे, ये पत्थर पर पेंटिंग करते थे। ये सबसे टफेस्ट आर्ट माना जाता है पेंटिंग का। तो रॉक पेंटिंग्स आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और ये प्री हिस्ट्री हमारा जो है, प्री हिस्ट्री मतलब जहाँ से हम लोगों ने चलना स्टार्ट किया था उस टाइम के हैं। आज हम लोग डेवलप हैं, सिविलाइज हैं, हम दीवार या कपड़े पर पेंटिंग करते हैं। ये प्री हिस्ट्री में, मतलब हमसे अगर आज से आपसे बातचीत करें तो लगभग दस हज़ार साल पहले ये लोगों ने यहाँ पर क्या किया था, हमारी रॉक पेंटिंग्स को तैयार किया था। आपको क्या रखना है, याद रखना है। तो बेटा देखो थ्री प्लेसेस हैं जो हमारे ऑलरेडी शामिल थे, अब हमारे दो प्लेस और शामिल हो गए हैं, एक ग्वालियर आ गया है, एक ओरछा टाउन आ गया है। अपन इनके बारे में क्या करते हैं, बातचीत करते हैं। तो फिर से रिपीट करता हूँ बेटा, भीमबेटका 2003 क्या है, रॉक पेंटिंग, कब से संबंधित है, प्री हिस्ट्री में। आपको कमेंट करके मुझे बताना है भीमबेटका की कैप्स किस जिले के अंतर्गत आती हैं, ऐसा कौन सा जिला है जहां पर आपको देखने को मिलेंगी। क्लियर है। चलिए अब दो जो नए आपके प्लेस शामिल किए गए हैं, अपन थोड़ा सा इनके बारे में देख लेते हैं कि यहाँ पर एक्चुअल में है क्या, मतलब ग्वालियर की इंपॉर्टेंस क्या है या अपन ओरछा जो टाउन है इसकी क्या इंपॉर्टेंस है देख लेते हैं। देखिए ग्वालियर तो आप सबको पता है बहुत ज़्यादा फेमस है। क्यों फेमस है? फोर्ट ऑफ ग्वालियर, आपका जो ग्वालियर किला है, ये ग्वालियर किला बेसिकली सारे जो हमारे फोर्ट हैं, ऑल फोर्ट्स इन इंडिया, उन सबका रत्न बोला जाता है इसको। सबसे इंपॉर्टेंट अगर किला पूछा जाए तो ग्वालियर फोर्ट आपको याद रखना है। सर इसकी इंपॉर्टेंस है क्यों? एक तो इसका आकार बहुत बड़ा है, इसका जो साइज है ये साइज में बहुत बड़ा है, पहली चीज़। दूसरा क्या है, जब हम मिडिवल एज की बात करते हैं, हम मध्यकालीन भारत की बात करते हैं, बेसिकली जो सिस्टम चलता था ये नॉर्थ से चलता था। और नॉर्थ का मतलब क्या है, कैपिटल हमारी होती थी बेसिकली दिल्ली, और दिल्ली से ऐसा कोई भी राजा नहीं आया जिसने साउथ जाने के बारे में ना सोचा हो। इसका रास्ता जाता था यहीं से। अब जिसका ग्वालियर के किले पे कंट्रोल नहीं है वो जा ही नहीं सकता साउथ की तरफ। तो ग्वालियर का जो फोर्ट है, स्ट्रेटेजिक इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस थी। रणनीति बनाने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेस रखता था कौन, हमारा ग्वालियर। तो ग्वालियर किला बेटा किलों का रत्न बोला जाता है। आपसे पूछ सकता है ना कि रत्न कौन सा है, बनवाया किसने? बेसिकली बेटा ऐसा माना जाता है कि सूरज सेन एक हमारे शासक थे प्राचीन काल में, सूरज सेन, इनके द्वारा 510 एडी में बनवाया गया था, 510 एडी में बनवाया गया था। यहाँ पर बेटा बहुत सारी बिल्डिंग्स हैं, जैसे आपने सहस्त्रबाहु मंदिर के बारे में पढ़ा होगा, सहस्त्रबाहु मंदिर जिसे आप लोग जानते हैं सास बहू मंदिर के नाम से, तो ये सास बहू मंदिर आपको यहीं देखने को मिलता है। आपने तेली का जो टेम्पल है, इस तेली टेम्पल के बारे में सुना होगा, तेली का जो मंदिर है वो भी आपको यहीं देखने को मिलता है।
आपने यहाँ पर सुना होगा कि जो मृगनयनी महल है, ये मृगनयनी महल, और इसको लेटर हमारे जो मानसिंह हैं, इन मानसिंह के द्वारा बनवाया जाता है। इसी कारण कहीं कहीं पर आपको देखने को मिलेगा कि ग्वालियर का जो किला है इसका संबंध किससे है, मानसिंह से है। बेसिकली उन्होंने क्या बनवाया था, एक महल बनवाया था, मृगनयनी महल के नाम से आप लोग क्या करते हैं इसको जानते हैं। तो ग्वालियर बेटा देखो सेवेंथ सेंचुरी की अपन बात करते हैं, सिक्स, सेवेंथ, एट्थ और नाइन्थ सेंचुरी, यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट इसका रोल था भारत की राजनीति में। क्यों? यहाँ पर तोमर राजवंश की अपन बातचीत करें, ये तोमर राजवंश, या अपन यहाँ पर बात करें जो जाट राजा रहे हैं, ये जाट राजाओं की बात करें, या सारे जो आपके पास राजपूताना रहा है, इस राजपूताना की बात करते हैं, इन लोगों ने क्या किया है, शासन किया है। तो आप लोग बता सकते हैं सेवेंथ, एट्थ और नाइन्थ सेंचुरी में भारत की राजनीति का केंद्र कह सकते हैं। बेसिकली राजनीति चलती थी मालवा के आसपास, और मालवा मतलब आपके पास ये वाला रीजन, और इसमें ग्वालियर की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा थी क्योंकि जो किला है काफ़ी बड़ा है, काफ़ी ऊंचा है। तो ग्वालियर के बारे में आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया। अपन बात करते हैं किसके बारे में, ओरछा के बारे में। अपन बात करते हैं किसके बारे में, ओरछा के बारे में, याद रखिएगा। तो ओरछा की अपनी अलग इंपॉर्टेंस है बेटा। जो ओरछा टाउन है, आपने देखा है यहाँ पर जो हमारे भगवान राम हैं, इनको राजा, आपसे पूछा जा सकता है कि जो भगवान राम हैं इनको राजा के तौर पर कहाँ पर दिखाया गया है, तो भगवान राम को जो मंदिर है राजा के तौर पर, ये बेटा आपको यहीं देखने को मिलेगा। राम लला जो आप सुनते रहते हैं ना हमारे अयोध्या का, लेकिन भगवान का जो राजा रूप है ये कहाँ पर देखने को मिलेगा, ओरछा में। राम राजा मंदिर पूछा जाता है आप लोगों से कि राम राजा मंदिर कहाँ पर है बेटा, ओरछा में है। बेसिकली दो राजवंशों का संबंध है इससे, एक हमारे चंदेल राजवंश है और एक हम बात करते हैं किसके बारे में, बघेल। तो बघेला और चंदेल दोनों राजवंशों के यहाँ पर क्या रहा है, शासन रहा है। बेसिकली ओरछा की अपन यहाँ पर बातचीत करते हैं तो यहाँ भी बहुत सारे मंदिर हैं। भगवान राम राजा का जो मंदिर है ये फेमस है। चित्रगुप्त मंदिर आपसे पूछा जा सकता है कहाँ पर है, तो ओरछा टाउन को आपको याद रखना है। बेसिकली आता कहाँ पर है, बहुत बड़ा सवाल है बेटा, बुंदेलखंड में आता है। कहाँ पर आता है, बुंदेलखंड। अब डिस्ट्रिक्ट आपको कमेंट करना है कि ये चार पांच डिस्ट्रिक्ट हैं, सागर की बात करते हैं, छतरपुर की बात करते हैं, पन्ना की बात करते हैं, दमोह की बात करते हैं, इनमें से किस में आएगा। एक डिस्ट्रिक्ट है इन चार पांचों में से, मैंने आपको बता दिया है। तो कमेंट करिएगा हमारा ओरछा टाउन किस डिस्ट्रिक्ट में आता है, या जो डेवलपमेंट हुआ है इसका टाइम पीरियड क्या है, ये जो टेम्पल बने हैं किसके द्वारा बनवाए गए थे, कौन से समय में बनवाए थे, आपको क्या करना है थोड़ा सा बताना है। चलिए, तो ये तो थोड़ी सी कहानी थी किसकी, हमारे एमपी के जो प्लेस हैं इनको शामिल कर दिया गया है वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में। एक बार ब्रीफली इनको समझा देता हूं, फिर अपन वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट की इंपॉर्टेंस समझेंगे, एक्चुअल में ये क्या है, इसका क्या महत्व है, क्यों हर कोई चाहता है हम वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल हो जाएं।
देखो तीन थे, अब टोटल प्लेस कितने हो गए हैं? अब टोटल प्लेस हो गए हैं फाइव। मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं बेटा, भारत की बात नहीं कर रहे हैं। पहला हमारा कौन सा है? खजुराहो, आप सबको याद रखना है, 1986। दूसरे नंबर पर आता है हमारा सांची, ये आया 1989 में। फिर हम लोग बात करते हैं भीम बेटिका के बारे में, जो हमारी भीम बेटिका की गुफा है, ये आई 2003 में। बेसिकली बेटा ओरछा टाउन आपका 2018 में टेंटेटिव लिस्ट में आ गया था, लेकिन ग्वालियर की आपसे यहाँ पर बातचीत करता हूँ, ग्वालियर और ओरछा ये दोनों 2020 में इंक्लूड किए गए हैं। तो टोटल कितने प्लेस हो गए बेटा? पाँच हो गए। क्लियर। अब जो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट है इसको समझते हैं क्या है ये। <clears throat> जब भी मैं आपसे बात करता हूँ वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के बारे में, तो हमारी जो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट है, पहले आप इसकी इंपॉर्टेंस समझ लीजिए कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। देखिए, पहला कारण ये है कि जब कोई प्लेस वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल होता है तो उसको वैश्विक पहचान मिलती है, इसकी जो आइडेंटिटी है ये वर्ल्ड वाइड हो जाती है। पहचान कैसी होती है बेटा? ये वैश्विक हो जाती है। पहचान अगर वैश्विक होती है, इसका फ़ायदा क्या है? पर्यटन बढ़ता है, हमारा जो टूरिज्म है ये टूरिज्म इंक्रीज होता है। और टूरिज्म अगर आपके पास इंक्रीज हो जाता है तो काफ़ी सारे डायमेंशन है इसके। क्या डायमेंशन है? पहली चीज़ तो उस एरिया में डेवलपमेंट आता है, डेवलपमेंट आएगा, होटल्स बनेंगे, रेस्टोरेंट बनेंगे, और भी छोटे मोटे जो काम है लोग करना स्टार्ट कर देंगे। इसको अपन किसके नाम से जानते हैं? ये जाना जाता है एम्प्लॉयमेंट के नाम से। यहाँ पर क्या होता है बेटा? एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है। इससे इस रीजन की इकोनॉमी क्या होती है? स्ट्रांग होती है। सरकार को यहाँ पर डेवलपमेंट करना नहीं पड़ता है, सरकार को यहाँ के लोगों को रोजगार देना नहीं पड़ता है। देखो, इसको वैश्विक पहचान तो मिलती है, इससे पर्यटन में वृद्धि होती है, टूरिज्म बढ़ता है, इस क्षेत्र में इतने सारे यहाँ पर काम होते हैं। इसके अलावा जो स्टेट की इकोनॉमी है, इस इकोनॉमी में बेटा क्या होता है, इसका कंट्रीब्यूशन बढ़ता है। मतलब कोई प्लेस अगर वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में आ जाता है तो इतने सारे लाभ हैं उस जगह को, राज्य को और देश को। क्यों? देखो बेटा, कोई आएगा, मान लीजिए कोई फॉरेनर्स आता है तो वो एयरलाइंस के थ्रू आएगा, ठीक है। कहाँ पर आकर रहेगा? सबसे पहले दिल्ली आएगा, दिल्ली से वो आपकी कैपिटल भोपाल आएगा, यहाँ पर भी रुकता है। फिर आपका जो लोकल प्लेस है ओरछा या ग्वालियर, यहाँ जाने की कोशिश करेगा। मतलब ओवरऑल इंडिया में आप टूरिज्म को बढ़ावा दे रहे हैं, तो ऐसा होता क्यों है? उसके पीछे फैक्टर ये है, देखो जो ट्रेवलर्स होते हैं, जो फॉरेनर्स होते हैं, ये ऐसे ही कहीं भी मुंह उठाकर घूमने निकल जाते हैं हम लोग, जैसे चलो घूम कर आते हैं। ये पूरा प्लान करते हैं, प्री प्लान रहता है कि भैया यूनेस्को ने किसको पहचान दी है, क्या प्लेस है, इस प्लेस की इंपॉर्टेंस क्या है, उसके हिसाब से सब कुछ फिक्स होता है। तो हमारी पर्यटन को बढ़ावा मिलता है, अर्थव्यवस्था में वृद्धि होती है, रोजगार मिलता है और उस क्षेत्र में डेवलपमेंट आ जाता है। ये इंपॉर्टेंस है किसकी, वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट की। शामिल किसे किया जाता है ये भी थोड़ा सा याद रख लीजिए। क्या किसी भी प्लेस को हम शामिल कर सकते हैं क्या इस वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में? बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। इसमें शामिल किया जाता है ऐसा कोई प्लेस, हर प्लेस को बेटा शामिल नहीं किया जाएगा। या तो इसका हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस हो, क्या होना चाहिए, हिस्टोरिकल इसकी इंपॉर्टेंस होनी चाहिए, इसका बेटा राजनीतिक आ, कोई हिस्ट्री रही हो, या ये कल्चरल रहा हो, इसका कल्चरल कोई इंपॉर्टेंस होनी चाहिए, या फिर यहाँ पर कोई रिलीजियस, अपन कह सकते हैं कि भैया कोई रिलीजियस आपके पास क्या हो, मोनूमेंट हो, तब अपन इनको क्या कर सकते हैं, शामिल कर सकते हैं। मतलब बेसिकली तीन कैटेगरी हैं। तीन कैटेगरी आपके पास कौन कौन सी है समझिएगा। एक आता है बेटा हिस्ट्री में कि इसका ऐतिहासिक महत्व हो, दूसरा आता है बेटा जियोग्राफी में, इसका कोई भौगोलिक महत्व हो, और तीसरा आता है मिक्स, कि किसी का हिस्टोरिकल भी होता है, किसी का भौगोलिक भी होता है और किसी का मिक्स ही होता है। सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। तो तीन आधार हैं, मतलब कोई प्लेस या तो कुछ वहां पर आपको इनका देखो हिस्टोरिकल, जियोग्राफिकल और मिक्स जो इंपॉर्टेंस है ये आपको थोड़ी सी क्या रखनी है, याद रखनी है। देखो बेटा करता कौन है, करता हमारा यूनेस्को है। तो अब अपन थोड़ा सा यूनेस्को के बारे में भी देख लेते हैं कि यूनेस्को ऐसा कर क्यों रहा है, हमें पता भी तो होना चाहिए ना। हमने ये देखा कि एमपी के दो कौन से प्लेस शामिल किए गए हैं, हमने देखा एमपी के ओवरऑल कौन कौन से प्लेस हैं, इनका थोड़ा सा हमने हिस्ट्री भी देखी। बेसिकली मैं एक पूरी सेपरेट सीरीज लेके आऊँगा जिसमें अपन सारे के सारे जो हमारे मोनूमेंट्स हैं भारत के, जो भी हैं हमारे एक 41 के आसपास, उनको अपन क्या करेंगे, कवर करेंगे, उन सबकी इंपॉर्टेंस आपको बताऊंगा। अभी आप समझ लीजिए ये करता कौन है, करता धरता हमारा यूनेस्को है। इसको क्या लगा है भाई, यूनाइटेड नेशन साइंटिफिक कल्चरल आपस का एक ऑर्गेनाइजेशन है। ये क्या करता है बेटा, ये देखता है हमारा, जब भी अपन बात करते हैं, चाहे हमारी साइंस हो, इस साइंस की बात करते हैं, हमारे पास जो एजुकेशन हो, इस एजुकेशन की अपन यहाँ पर बातचीत करते हैं, हमारा जो कल्चर है, इस कल्चर की अपन यहाँ पर क्या करते हैं, बातचीत करते हैं। ये सारी जो थिंग्स हैं, इन सारी चीज़ों को संरक्षण देने के लिए, या आप लोग ऐसा कह सकते हैं इनको आगे बढ़ाने के लिए, इनको आगे बढ़ाने के लिए हमारा जो यूएन है इसके द्वारा ये प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं। चलाए क्यों जाते हैं? ताकि हम पूरी दुनिया में जो शांति है, इस शांति की क्या कर सकें, शांति का प्रचार प्रसार कर सकें। तो वर्ल्ड जो पीस है उस पीस को मेंटेन करने के लिए, पीपल टू पीपल रिलेशन को बढ़ावा देने के लिए, कल्चरल रिलेशन को बढ़ावा देने के लिए, और हम एक ऐसी सभ्यता का विकास करें जो वैश्विक सभ्यता हो, एक ऐसा सिविलाइजेशन हो जो ग्लोबल सिविलाइजेशन हो, जहां सब लोग जा सकें, सारे धर्मों के लोग जाएं, हर प्रकार के व्यक्ति जाए। यहाँ पर देशों की, रिलीजन की, जो जेंडर्स की हैं, ये इनइक्वलिटी आपको देखने को ना मिले। तो वर्ल्ड पीस और सिक्योरिटी को इन्हेंस करने के लिए ये हमारा प्रोग्राम चलता है किसके द्वारा? यूनेस्को के द्वारा। यूनेस्को बेटा आपके पास कब बना? ये बना हमारा 1945 में और इसका हेड क्वार्टर है पेरिस फ्रांस में। फ्रांस को तो आप लोग जानते ही जानते हैं, पेरिस फ्रांस में इसका क्या हेडक्वार्टर है। बेसिकली इसमें अभी 193 मेंबर हैं और आपको बताना है इसके हेड कौन है, यूनेस्को के हेड कौन है। बेटा देखो, वर्ल्ड हेरिटेज लिसन लिस्ट कौन रिलीज करता है? यूनेस्को रिलीज करता है। करता क्यों है? ताकि वैश्विक जो मॉन्यूमेंट है, वैश्विक जो स्थल हैं, इनको अपन लोग क्या कर सकें, संरक्षित कर सकें, चाहे हिस्ट्री से संबंधित हो, भूगोल से संबंधित हो या हमारी संस्कृति से संबंधित हो। ये काम किसका है बेटा? यूनेस्को का है। आपको क्या रखना है? याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसी तरीके का एक और करंट अफेयर्स को देखते हैं जो हमारे किससे संबंधित है, एमपी से ही रिलेटेड है। देखो आप लोगों ने देखा होगा अभी धर्मांतरण बिल चल रहे हैं, ये हमारी राजनीति का एक चर्चित मुद्दा है। धर्मांतरण बिल है और इस बिल को हमारे जो सीएम हैं शिवराज सिंह चौहान, इनकी एक बैठक हुई थी कैबिनेट की, तो धर्मांतरण बिल को जो शिवराज सरकार है, इस शिवराज सरकार ने क्या कर दिया है, मजबूरी दे दी, मंजूरी दे दी है। अब ये जाएगा किसके पास? राज्यपाल के पास, और राज्यपाल जब तक जैसे ही इस पर सहमति देंगे ये क्या बन जाएगा, कानून बन जाएगा। तो यहाँ पर किया क्या किया गया ये समझिए। जो आपके पास जबरन धर्मांतरण है, जो हमारे पास क्या होता है बेटा, जबरन धर्मांतरण है, या आप इसे कह सकते हैं कि फोर्सफुली, फोर्सफुली हम लोग क्या करते हैं, कन्वर्जन करते हैं रिलीजन का। तो जबर जबरन आपके पास धर्मांतरण है या फोर्सफुली आपके पास जो कन्वर कंजर्वेशन है, सॉरी कन्वर्जन है, इसको क्या किया गया है, प्रोहिबिटेड किया गया है। कैसे? इसके कुछ शर्तें हैं बेटा, तो आपको याद रखना है कि जबरन जो धर्मांतरण है इसको रोकने के लिए हमारी सरकार एक बिल लेकर आई है जिसके अंतर्गत आपको क्या रहेगा, जेल है ना, जो जेल है इस जेल की जेल होगी और साथ में आप पर क्या लगाया जाएगा, फाइन लगाया जाएगा। ये जो बेटा प्रोविजन है इस बिल की जो धारा तीन है, इस धारा तीन के अंतर्गत किए गए हैं, मतलब दंड का प्रारूप क्या रहेगा, ये जो धारा तीन है धर्मांतरण बिल की, इसके अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा।
अगर किसी व्यक्ति ने सामान्य तरीके से, अगर किसी व्यक्ति ने सामान्य तरीके से किसी का धर्मांतरण कराया, उसको छुपाकर या उसको बिना बताए, तो आपको याद रखना है यहाँ पर जो सजा होगी बेटा ये आपको देखने को मिलेगी तीन साल की। क्या रहेगा बेटा? तीन साल की सजा होगी और दस हजार रुपये का क्या रहेगा? जुर्माना रहेगा। तीन साल की सजा रहेगी और दस हजार रुपये का क्या रहेगा बेटा? जुर्माना रहेगा। किस पे? इस धर्मांतरण पर। इसके अलावा अगर आप लोगों ने अगर आप लोगों ने कोई जो है विमन की अपन बातचीत करते हैं, कोई महिला है आपके पास एससी या एसटी ग्रुप से संबंधित आपके पास कोई व्यक्ति है, इनका आप लोग धर्मांतरण कराते हो तो आपको याद रखना है ये सजा कन्वर्ट हो जाएगी किसमें बेटा? पाँच साल में। ये सजा कितनी रहेगी? पाँच साल की। जुर्माना है बेटा ये कितना हो जाएगा? पच्चीस हज़ार रुपये का। कितना हो जाएगा? पच्चीस हज़ार रुपये का। आपको यहाँ पर क्या रखना है? याद रखना है। अगर मान लीजिए यही धर्मांतरण ग्रुप में कराया जाता है, ग्रुप में कराने का मतलब क्या है कि दो या दो से अधिक लोगों का आपने साथ में रिलीजियन कन्वर्सेशन कराया तो आपके लिए सजा के प्रारूप बदल जाएंगे। बेटा ये सजा हो जाएगी कितनी? दस साल की, और ये फाइन पहुंच जाएगा कहाँ पर? पचास हजार रुपये पर। तो ये इसके कुछ प्रोविजन है। मतलब क्या है, सामान्य केसों में अगर आपने सामान्य केसों में क्या कर दिया, धर्मांतरण कर दिया, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। तीन साल की यहाँ पर बात की गई है और तीन साल के साथ में अपन यहाँ पर बातचीत करते हैं, आपको देखने को मिलेगा कितना? दस हजार का। अगर अपन यहाँ पर बातचीत करें किसके बारे में, मान लीजिए वुमन आपके पास जो है या एस सी एस टी आपके पास है, इनके साथ अगर आप लोग ऐसा करते हो तो आपको याद रखना है ये जुर्माना है बेटा, ये कम से कम हमारे पास ये पाँच साल की सज़ा होगी और पच्चीस हज़ार रुपये क्या रहेगा? जुर्माना रहेगा। अगर आप ग्रुप में करते हैं तो ये सज़ा आपके पास दस साल की हो सकती है और पचास हज़ार रुपये का क्या रहेगा आपके पास जुर्माना हो सकता है। अगर ये रिपीट किया जाता है, दोबारा ऐसा किया जाता है, तो सज़ा और फिर ये राशि क्या है, दोनों डबल हो जाएंगी। देखो बेटा ये ड्राफ्ट है, ये ओनली अभी क्या है, ड्राफ्ट है। फाइनल ये जो बिल बनेगा वो कब बनेगा, जब राज्यपाल इस पर क्या कर देंगे, सहमति दे देंगे। क्लियर है? अपन समझते हैं धर्मांतरण होता क्या है। देखो आप जनरली इसको लव जिहाद के नाम से ज़्यादा जानते हैं, हमारे जो राजनीति के ठेकेदार हैं वो यही बोलते हैं लव जिहाद। और लव जिहाद का मतलब क्या है कि एक रिलीजन का आपके पास कोई लड़का है या लड़की है, ये क्या करती है, दूसरे रिलीजन के लड़के या लड़की से शादी कर लेते हैं और शादी करने के बाद क्या होता है, इनको छोड़ दिया जाता है। और जब शादी करते हैं तो बेसिकली हम इतना समर्पण लेके आते हैं कि अपना धर्म परिवर्तित कर लेते हैं, और धर्म परिवर्तन करने के बाद जिस धर्म को आप छोड़ के गए हैं उस धर्म के लोग आपको क्या करते हैं, एक्सेप्ट नहीं करते हैं। जैसे समझ लीजिए, जैसे आपके पास कोई ए लड़का है, है ना, अपन इसको थोड़ा सा एग्जाम्पल से समझते हैं, थोड़ी सी बड़ी बात है, थोड़ा सा बड़ा मुद्दा है। हमारा जो संविधान है इसमें आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक इसके बारे में क्या है, जिक्र किया गया है। भारत के संविधान का आर्टिकल 25, 26, 27, 28 धर्मांतरण सॉरी धार्मिक स्वतंत्रता से संबंधित है।
जैसे देखिए आपके पास क्या है, ये कोई ए लड़का है और मान लीजिए ये कोई बी लड़की है, इसका रिलीजन है एक्स और इसका रिलीजन क्या है वाई। अब ये दोनों डिफरेंट रिलीजन के थे, इन्होंने क्या कर ली, शादी की। ये आपके पास क्या हुआ, एक्स वाई हो गए। अब हुआ क्या कि कुछ टाइम बाद ये जो लड़का था इसने बोला लड़की से हम अब साथ में नहीं रह सकते, या मान लीजिए लड़की ने बोला लड़के से कि अब हम साथ में यहाँ पर नहीं रह सकते हैं। अब दिक्कत क्या है, देखो इनको फैमिली एक्सेप्ट नहीं करेगी। मान लीजिए देखो लड़कों को तो एक्सेप्ट कर लिया जाता है, हमारे समाज की मानसिकता है कि चलो गलती हो गई कोई दिक्कत नहीं है, बट लड़कियों के साथ बहुत दिक्कत हो जाती है। तो जब डिफरेंट रिलीजन के लड़के या लड़कियां शादी कर लेते हैं उसके बाद छोड़ दिया जाता है तो बड़ी परेशानी आती है। अब ऐसा माना जाता है ये फोर्सफुली है, ये कैसा है, ये फोर्सफुली है। तो बेटा देखो जो फोर्सफुली है ना, इसको रोका गया है। फोर्सफुली या लालच देने वाला, पैसे देकर धर्मांतरण करा देते हैं, जो प्रॉपर्टी है इस प्रॉपर्टी का लालच देकर धर्मांतरण करा दिया जाता है। अगर आप लोग ऐसा धर्मांतरण कराते हो तो आप पे क्या है, बैन रहेगा, ये गलत रहेगा। अभी ये ड्राफ्ट बना है बेटा, अभी क्या बना है, ड्राफ्ट बना है। अगर राष्ट्र जो राज्यपाल हैं इसको मंजूरी दे देते हैं तब जाकर क्या होगा, ये लागू होगा। आपको क्या रखना है, याद रखना है। इसके अलावा एक और करंट अफेयर्स है हमारे एमपी का जो चर्चा में है। देखो काफ़ी टाइम से आपके पास क्या है, क्रिकेट मैच बंद है। हमारा जो मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन है, मध्य प्रदेश आपके पास जो क्रिकेट एसोसिएशन है, इसने बोला है किससे, बीसीसीआई से, कि भैया जो आपके पास लोकल टूर्नामेंट होते हैं, जो भी आपके पास लोकल टूर्नामेंट हैं या जो आपके पास घरेलू प्रतियोगिता हैं, हम घरेलू प्रतियोगिताओं को कराने के लिए तैयार हैं। आप जो रणजी ट्रॉफी है, ये रणजी ट्रॉफी के मैच करा लीजिए। अगर बीसीसीआई अग्री कर देता है तो अब आपको देखने को मिल जाएगा 2020-21 का जो रणजी है हमारे एमपी में होने वाला है। और इन्होंने बोला है कि जो आपके पास सुरक्षा है, सोशल डिस्टेंसिंग की बात करें इसका ध्यान रखा जाएगा, सैनिटेशन की बात करें इसका ध्यान रखा जाएगा, मतलब कोविड के जो सुरक्षा के उपाय हैं इन सब का क्या रखा जाएगा, ध्यान रखा जाएगा। देखिए ये एक सीरीज की मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, शुरुआत कर रहा हूँ। ये आपके लिए बड़ी मददगार साबित होगी। क्यों साबित होगी बच्चा, जो MP करंट अफेयर्स है, इस MP करंट अफेयर्स के हमें यहाँ पर सोर्स नहीं मिलते हैं, हमें यहाँ पर सोर्स नहीं मिल पाते हैं, याद रखना इस चीज़ के लिए। तो मेरा एक प्रयास है कि मैं आपको बहुत बेहतर करंट अफेयर्स क्या करूँ, प्रोवाइड करूँ। आपको जो भी वैल्यूएबल सजेशंस लगें आप मुझे बता सकते हैं। लेकिन अब हम वीकली MP करंट अफेयर्स को कवर करेंगे, इसी तरीके से पूरा डिटेल एनालिसिस देखेंगे, आपको लगेगा ही नहीं हम एमपी का करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं, बट आपका कवर भी हो जाएगा। तो आपकी जो भी राय हो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर करें इस वीडियो को, क्योंकि बड़ा मज़ा आने वाला है आगे। Thank you very much.